अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि 3D Bar chart किस तरह से बनाएंगे powerpoint के अंदर। हम यहाँ पर सिर्फ powerpoint के टूल्स को इस्तेमाल करेंगे, कोई थर्ड पार्टी टूल इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसी में रहते हुए हम लोग सीखेंगे कि ये animation 3D bar chart किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए स्क्रीन की तरफ, let's do follow the steps. First we go to insert shapes and insert a diamond shape. हम इसकी दो तीन जो है वो कॉपीज़ बना लेंगे इसको जो है बार बनाने के लिए। फिर हम लोग जाएंगे इंसर्ट शेप्स और दोबारा एक रेक्टेंगुलर जो है वो प्लेस करेंगे और दो जो शेप्स हैं इनके साथ एडजस्ट कर लेंगे। क्लोज करके हम इन दोनों के एजेस जो आप अपर के एजेस हैं और बॉटम के एजेस हैं उनको पैच कर लेंगे, इक्वल कर लेंगे ताकि इनके अंदर डिफरेंस ना हो और ये खूबसूरती इनकी बढ़ जाए। हम इन दोनों को अप एंड डाउन दोनों तरफ से जो है वो एडजस्ट कर लेंगे। देन हम इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करके इसकी जो आउटलाइन है वो ख़त्म कर देंगे। फॉर्मेट पैनल के थ्रू हम लाइन के ऑप्शन पर जाएंगे और नो लाइंस को सिलेक्ट कर देंगे तो इसकी लाइन ख़त्म हो जाएगी। हम दोबारा इसको सिलेक्ट करेंगे, शेप फॉर्मेट पर जाएंगे और यूनियन कर देंगे तो ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन जाएगा। इसी तरह से हम लोग दो बाकी जो है बार वो भी क्रिएट करेंगे। मेरे वाले केस में मैं तीन कर रहा हूँ, तो आप दो या तीन या इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं। इट्स अप टू यू कि आप कितनी बार जो है वो रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। मैंने तीन बार क्रिएट कर ली हुई हैं और कुछ कलर प्लेट्स ऐड कर ली हुई हैं। तो कलर प्लेट हम लोग इस्तेमाल करेंगे कलर इस्तेमाल करने के लिए। ग्रेडियंट कलर को चूज़ करेंगे और ग्रेडियंट कलर चूज़ करने के बाद हम लोग इसके अंदर कलर कम्बिनेशन बनाएंगे। फॉर द प्रैक्टिस आप लोगों के लिए बेटर ये है कि पहले आप लोग बेस में जो है वो डार्क कलर, मिड में जो है वो मीडियम कलर और जो टॉप पर है वो वो लाइट कलर इस्तेमाल करें। कलर कम्बिनेशन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने वाले केस में मैं कलर कम्बिनेशन इस्तेमाल करूँगा, but is better for practice. आप लोग अगर फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो प्रैक्टिस करने के लिए ज़रूरी है कि आप लोग इस तरह से कलर को इस्तेमाल करें, सिंगल कलर को। जब प्रैक्टिस हो जाए तो आप फिर मल्टीपल कलर को भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने कर लिया हुआ, अब मैं इसके ऊपर टॉप प्लेस करने वाला हूँ। इसी डायमंड को मैं दोबारा प्लेस करूँगा टॉप पर और अब मैं मोस्ट लाइट थ्री जो है ना कलर जो इस्तेमाल करूँगा ताकि एक टॉप की फीलिंग दे। इसी को रिपीट करूँगा तीनों एक्सटेंशन के ऊपर या तीनों ऑब्जेक्ट्स के ऊपर सेम। अब हम लोग देंगे अपने इस ऑब्जेक्ट को तीनों को ग्लास का इफेक्ट। सबसे पहले हम लोग जो छोटा वाला है बार या कोई भी एक बार उसको कॉपी कर लेंगे साइड पर और हम लोग चले जाएंगे इंसर्ट पर। यहाँ से हम एक रेक्टेंगुलर कॉपी करके इसके ऊपर प्लेस कर देंगे। उसके बाद हम लोग इस रेक्टेंगुलर को जो है वो ट्रांसपेरेंसी कम कर देंगे क्योंकि हम लोगों ने इसको मिड से एडजस्ट करना है। तो ट्रांसपेरेंसी कम करने के बाद हम लोग इसको एडजस्ट करेंगे इसके मिडल के अकॉर्डिंग और फिर इसको सिलेक्ट करने के बाद हम लोग चले जाएंगे शेप फॉर्मेट पर और वहाँ से हम ऑप्शन लेंगे इंटरसेक्ट का। इंटरसेक्ट करने से हमारे पास की वन साइड जो है वो आ जाएगी। इसका कलर हम सॉलिड कर देंगे और इसको मूव कर देंगे अपने ऑब्जेक्ट की तरफ, जिस ऑब्जेक्ट का हमने ये साइड बनाई है। इसका कलर हम लोग वाइट कर देंगे और ट्रांसपेरेंसी जो है हम लोग कम कर देंगे। मैं इसकी ट्रांसपेरेंसी 80 कर देता हूँ। और इसका टॉप जो है वो बैक पर चला गया हुआ है, तो टॉप को मैं फ्रंट पर भी इसके साथ ही ले आऊँगा। तो टॉप को सेलेक्ट करेंगे और फ्रंट ब्रिंग टू फ्रंट कर देंगे। अब हम लोग जो है इन सब पर ये अप्लाई करेंगे ऑब्जेक्ट और सबको ग्रुप कर लेंगे। ग्रुप करने के बाद हम इनको प्लेस करेंगे एक दूसरे के बिहाइंड। तो उसके लिए हम लोग इनको करीब लेकर जाएंगे और सेंड टू बैक करते जाएंगे, तो हम एक दूसरे के बैक साइड पर इसको प्लेस कर लेंगे और एडजस्ट कर लेंगे जहाँ पर ये ज़्यादा खूबसूरत फीलिंग दे। अब हम एक ऑब्जेक्ट को एक ऑब्जेक्ट को हम सिलेक्ट करेंगे और इसको अनग्रुप करेंगे। हमने इसके ऊपर अब ग्लास इफेक्ट को जो है थोड़ा सा इसके ऊपर विजिबल लेके आना है। सो हम लोग एक को सेलेक्ट करेंगे। अब हम इसकी जो ट्रांसपेरेंस है इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद इसको थोड़ा सा ऊपर प्लेस करेंगे। पहले मैं इसका बैकग्राउंड चेंज कर लेता हूँ ताकि हमें इसका नज़र आता है। ग्रेडियंट पर क्लिक करेंगे और कोई भी कलर कम्बिनेशन आप ले लेंगे। तो हमारे वाले केस में जो ऑब्जेक्ट है इसका थोड़ा सा ग्लास इफेक्ट जो है वो नीचे जा रहा है ऑब्जेक्ट से, तो हम इसको ऊपर मूव कर लेंगे। अब जो हमने कॉपी किए और ऊपर की तरफ लाए, हम इसकी एक और कॉपी बनाएंगे इसके एडजेसेंट और इसको रिवर्स कर देंगे ताकि ये इसको कॉर्नर टाइप बन जाए। इसको सेलेक्ट करेंगे हम लोग और जाएंगे शेप फॉर्मेट पर, रोटेट पर, और हम इसको फ्लिप कर लेंगे। देन हम लोग इसको एडजस्ट कर लेंगे एक दूसरे के बिल्कुल करीब। नेक्स्ट हमारे पास जो ऑप्शन है वो है जी हमारे पास टेक्स्ट का। हम लोग इसमें ऐड करेंगे कुछ टेक्स्ट को। तो टेक्स्ट बॉक्स हम सेलेक्ट करेंगे इंसर्ट से जाकर एक, और टेक्स्ट बॉक्स के अंदर हम टेक्स्ट लिख लेंगे। मैं इसके ऊपर परसेंटेज में लिखना चाह रहा हूँ तो ट्वेंटी लिख कर मैं इस पर एक परसेंटेज का साइन लगाऊंगा इसके सामने, एंड देन इसका कलर जो है मैं वाइट कर दूंगा। आप इसका कलर कोई भी ले सकते हैं, इट्स अप टू यू. हम इसको एडजस्ट करेंगे हम अपनी बार के ऊपर अकॉर्डिंगली हम लोग तीनों के ऊपर इसी तरह एडजस्ट कर लेंगे। अब हम लोग इसकी बेस क्रिएट करेंगे। उसके लिए हम लोग जाएंगे दोबारा इंसर्ट पर और एक सर्कुलर लेंगे और इसको बेजवी शक्ल में जो है हम लोग प्लेस कर लेंगे। देन हम लोग इसका जो आउटलाइन है उसको भी ख़त्म कर लेंगे और फॉर्मेट पैनल से जो मोर ऑप्शंस हैं वहाँ पर चले जाएंगे। हम मोर ऑप्शन में जाकर हम लोग इसको करेंगे। कलर मैंने इसका मज़ीद जो चेंज कर लिया था कि अच्छा लगे। अब मोर पे चले जाएंगे ऑप्शंस पे और हम थ्री डी रोटेशंस पर जाकर इस पर एक रोटेशन लगा देंगे। कोई भी पर्सपेक्टिव रोटेशन मैंने लगा दी हुई है। देन हम लोग जाएंगे थ्री डी फॉर्मेट्स पर और इस पर जाकर एक बेवल इफेक्ट लगाएंगे और बेवल इफेक्ट लगाने के बाद आ, मैं इसकी डेप्थ को जो है वो इंक्रीज़ कर दूंगा ताकि ये बेस और ज़्यादा खूबसूरत लगे। बॉटम बेवल लगाएंगे, बॉटम बेवल लगाएं, अपर बेवल आपकी मर्ज़ी, लेकिन मैं बॉटम बेवल यूज़ कर रहा हूँ। हम इसकी डेप्थ भी इंक्रीज़ करेंगे तो मैं इसकी डेप्थ इंक्रीज़ कर रहा हूँ ताकि ये एक ब्यूटीफुल लुक जो है वो हमें दे। अब इसको प्लेस करेंगे हम लोग अपने बॉटम पर और इसको सेंड टू बैकग्राउंड कर देंगे।
हम अब लोग अप्लाई करेंगे अपने इस बार के ऊपर एनिमेशन। एक बार को सिलेक्ट करेंगे, एनिमेशन पर जाएंगे और वाइप के ऑप्शन लगा देंगे। वाइप के ऑप्शन लगाने के बाद हम लोग इसके जो ऑप्शन है टाइमिंग का, टाइमिंग के से हम लोग जाकर इसकी टाइमिंग इंक्रीज़ करेंगे। मैं इसको टू जो है वो कर कर दो मिनट तक, तो देखें ये बहुत स्मूथली रन करना है। सेम लाइक दैट हम तीनों पर ये रिपीट करेंगे। इसको जो हम लोग स्टार्ट का ऑप्शन है वो विद प्रीवियस कर देंगे और डिले का ऑप्शन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं डिले का ऑप्शन भी इस्तेमाल करूँगा। तीनों पर हम सेम अप्लाई करेंगे एनिमेशंस, इनके ड्यूरेशन भी सेम रखेंगे और जो है सेकंड और थर्ड वाले पर हम लोग कुछ डिले भी लगा देंगे। और याद रहे कि हमने इन दोनों को स्टार्ट विद प्रीवियस भी करना है, तो मैं इन दोनों को स्टार्ट विद प्रीवियस भी कर लेता हूँ। अब हम इसको प्रीव्यू देखते हैं तो इट्स वेरी ब्यूटीफुल लुकिंग। अब हम इसको फुल व्यू में देखते हैं, सो वेरी ब्यूटीफुल। हम लोग इस तरह से अपना जो है ग्लास व्यू इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए।